नमस्कार। आशा है आप स्वस्थ एवं प्रसन्न होंगे। आज हम कक्षा नौवीं की हिंदी की पाठ्य पुस्तक क्षितिज का पाठ चार पढ़ने वाले हैं। पाठ का नाम है सांवले सपनों की याद। इस पाठ में हम डॉक्टर सालिम अली जी के जीवन के बारे में जानेंगे, जिन्होंने पक्षियों की खोज और उनके संरक्षण हेतु अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया। सन उन्नीस सौ सतासी में डॉक्टर सालिम अली जी की मृत्यु के तुरंत पश्चात उनके मित्र जाबिर हुसैन ने इस पाठ को डायरी शैली में लिखा और ये एक संस्मरण है। बच्चों, संस्मरण स्मृति यानी यादों के सहारे लिखा गया एक आलेख होता है। साहित्य की अन्य विधाओं, कविता, कहानी, नाटक, निबंध, रिपोर्ताज, डायरी, आत्मकथा आदि की तरह संस्मरण भी बेहद लोकप्रिय विधा है। लेखक जाबिर हुसैन हिंदी, उर्दू, अंग्रेज़ी तीनों भाषाओं में लेखन करते रहे हैं। इनकी रचनाओं में डोला बीबी का मज़ार, जो आगे हैं, अतीत का चेहरा, लोगा, एक नदी रेत भरी प्रमुख हैं। सन 1945 में बिहार में जन्मे जाबिर हुसैन बिहार के मंत्री और बिहार विधान परिषद के सभापति भी रह चुके हैं। इन्होंने संघर्षरत आदमी को अपने साहित्य में विशेष स्थान दिया है। इनकी भाषा सहज व सरल है, लेकिन कहीं-कहीं जटिल हो जाती है। इन्होंने डायरी विधा में एक अभिनव प्रयोग किया है, जो अपनी प्रस्तुति शैली और शिल्प में नवीन है। लेखक जाबिर हुसैन ने पक्षी प्रेमी सालिम अली की मृत्यु से उत्पन्न दुख एवं अवसाद को सांवले सपनों की याद के रूप में प्रस्तुत किया है। क्या सपने सांवले भी हो सकते हैं? क्यों नहीं? यदि अच्छे सपने सुनहरे हो सकते हैं, खुश होने पर तबीयत हरी हो सकती है, शर्म से चेहरा लाल, डर से पीला, कलंक काला हो सकता है, तो क्या सपने सांवले नहीं हो सकते? रंग कभी-कभी हमारी मानसिक स्थिति को प्रकट करने का माध्यम भी बन जाते हैं। लेखक सालिम अली की मृत्यु से शोकग्रस्त है, इसलिए उन्होंने सपनों को सांवला कहा है। सांवला रंग हल्का काला होता है, जो कभी-कभी दुख का भाव प्रकट करता है। इसी से पाठ के शीर्षक की सार्थकता भी स्पष्ट हो जाती है। आइए पाठ पढ़ते हैं, सांवले सपनों की याद।
सुनहरे परिंदों के खूबसूरत पंखों पर सवार सांवले सपनों का एक हुजूम मौत की खामोश वादी की तरफ़ अग्रसर है। कोई रोक टोक सके? कहाँ संभव है? इस हुजूम में आगे आगे चल रहे हैं सालिम अली। अपने कंधों पर सैलानियों की तरह अपने अंतहीन सफ़र का बोझ उठाए। लेकिन यह सफ़र पिछले तमाम सफ़रों से भिन्न है। भीड़ भाड़ की ज़िंदगी और तनाव के माहौल से सालिम अली का यह आखिरी पलायन है। अब तो वो उस वन पक्षी की तरह प्रकृति में विलीन हो रहे हैं जो ज़िंदगी का आखिरी गीत गाने के बाद मौत की गोद में जा बसा हो। कोई अपने जिस्म की हरारत और दिल की धड़कन देकर भी उसे लौटाना चाहे तो वह पक्षी अपने सपनों के गीत दोबारा कैसे गा सकेगा? मुझे नहीं लगता कोई इस सोए हुए पक्षी को जगाना चाहेगा। वर्षों पूर्व खुद सालिम अली ने कहा था कि लोग पक्षियों को आदमी की नज़र से देखना चाहते हैं। ये उनकी भूल है। ठीक उसी तरह जैसे जंगलों और पहाड़ों, झरनों और आबशारों को वो प्रकृति की नज़र से नहीं, आदमी की नज़र से देखने को उत्सुक रहते हैं। भला कोई आदमी अपने कानों से पक्षियों की आवाज़ का मधुर संगीत सुनकर अपने भीतर रोमांच का सोता फूटता महसूस कर सकता है? एहसास की ऐसी ही उबड़ खाबड़ ज़मीन पर जन्मे मिथक का नाम है सालिम अली। पता नहीं इतिहास में कब कृष्ण ने वृंदावन में रासलीला रची थी और शोख गोपियों को अपनी शरारतों का निशाना बनाया था। कब माखन के भांडे फोड़े थे और दूध छाली से अपने मुँह भरे थे। कब वाटिका में छोटे छोटे किंतु घने पेड़ों की छांव में विश्राम किया था। कब दिल की धड़कनों को एकदम से तेज करने वाले अंदाज में बंसी बजाई थी। और पता नहीं कब वृंदावन की पूरी दुनिया संगीतमय हो गई थी। पता नहीं यह सब कब हुआ था। लेकिन कोई आज भी वृंदावन जाए तो नदी का सांवला पानी उसे पूरे घटनाक्रम की याद दिला देगा। हर सुबह सूरज निकलने से पहले जब पतली गलियों से उत्साह भरी भीड़ नदी की ओर बढ़ती है तो लगता है जैसे उस भीड़ को चीर कर अचानक कोई सामने आएगा और बंसी की आवाज़ पर सब किसी के कदम थम जाएँगे। हर शाम सूरज ढलने से पहले जब वाटिका का माली सैलानियों को हिदायत देगा तो लगता है जैसे बस कुछ ही क्षणों में वो कहीं से आ टपकेगा और संगीत का जादू वाटिका के भरे पूरे माहौल पर छा जाएगा। वृंदावन कभी कृष्ण की बांसुरी के जादू से खाली हुआ है क्या?
मिथकों की दुनिया में इस सवाल का जवाब तलाश करने से पहले एक नज़र कमज़ोर काया वाले उस व्यक्ति पर डाली जाए जिसे हम सालिम अली के नाम से जानते हैं। उम्र को शती तक पहुँचने में थोड़े ही दिन तो बच रहे थे। संभव है लंबी यात्राओं की थकान ने उनके शरीर को कमज़ोर कर दिया हो और कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी उनकी मौत का कारण बनी हो। लेकिन अंतिम समय तक मौत उनकी आँखों से वह रोशनी छीनने में सफल नहीं हुई, जो पक्षियों की तलाश और उनकी हिफाजत के प्रति समर्पित थी। सालिम अली की आँखों पर चढ़ी दूरबीन उनकी मौत के बाद ही तो उतरी थी। उन जैसा बर्ड वॉचर शायद ही कोई हुआ हो, लेकिन एकांत क्षणों में सालिम अली बिना दूरबीन भी देखे गए हैं। दूर क्षितिज तक फैली ज़मीन और झुके आसमान को छूने वाली उनकी नज़रों में कुछ कुछ वैसा ही जादू था जो प्रकृति को अपने घेरे में बाँध लेता है। सालिम अली उन लोगों में से थे जो प्रकृति के प्रभाव में आने की बजाय प्रकृति को अपने प्रभाव में लाने के कायल होते हैं। उनके लिए प्रकृति में हर तरफ़ एक हंसती खेलती रहस्य भरी दुनिया पसरी थी। यह दुनिया उन्होंने बड़ी मेहनत से अपने लिए गढ़ी थी। इसके गढ़ने में उनकी जीवन साथी तहमीना ने काफ़ी मदद पहुंचाई थी। तहमीना स्कूल के दिनों में उनकी सहपाठी रही थी। अपने लंबे रोमांचकारी जीवन के ढेर सारे अनुभवों के मालिक सालिम अली एक दिन केरल की साइलेंट वैली को रेगिस्तानी हवा के झोंकों से बचाने का अनुरोध लेकर चौधरी चरण सिंह से मिले थे। वे प्रधानमंत्री थे। चौधरी साहब गाँव की मिट्टी पर पड़ने वाली पानी की पहली बूंद का असर जानने वाले नेता थे। पर्यावरण के संभावित खतरों का जो चित्र सालिम अली ने अपने उनके सामने रखा, उसने उनकी आँखें नम कर दी थी। आज सालिम अली नहीं हैं, चौधरी साहब भी नहीं हैं। कौन बचा है जो अब सौंधी माटी पर उगी फ़सलों के बीच एक नए भारत की नींव रखने का संकल्प लेगा? कौन बचा है जो अब हिमालय और लद्दाख की बर्फीली ज़मीनों पर जीने वाले पक्षियों की वकालत करेगा? सालिम अली ने अपनी आत्मकथा का नाम रखा था फॉल ऑफ़ अ स्पैरो।
मुझे याद आ गया। डी एच लॉरेंस की मौत के बाद लोगों ने उनकी पत्नी फ्रीडा लॉरेंस से अनुरोध किया कि वह अपने पति के बारे में कुछ लिखें। फ्रीडा चाहती तो ढेर सारी बातें लॉरेंस के बारे में लिख सकती थी, लेकिन उसने कहा, मेरे लिए लॉरेंस के बारे में कुछ लिखना असंभव सा है। मुझे महसूस होता है मेरी छत पर बैठने वाली गौरैया लॉरेंस के बारे में ढेर सारी बातें जानती है, मुझसे भी ज़्यादा जानती है। वो सचमुच इतना खुला खुला और सादा दिल आदमी था। मुमकिन है लॉरेंस मेरी रगों में, मेरी हड्डियों में समाया हो, लेकिन मेरे लिए कितना कठिन है उसके बारे में अपने अनुभवों को शब्दों का जामा पहनाना। मुझे यकीन है मेरी छत पर बैठी गौरैया उसके बारे में और हम दोनों ही के बारे में मुझसे ज़्यादा जानकारी रखती है। जटिल प्राणियों के लिए सालिम अली हमेशा एक पहेली बने रहेंगे। बचपन के दिनों में उनकी एयरगन से घायल होकर गिरने वाली नीले कंठ की वह गौरैया सारी ज़िंदगी उन्हें खोज के नए नए रास्तों की तरफ़ ले जाती रही। ज़िंदगी की ऊंचाइयों में उनका विश्वास एक क्षण के लिए भी डिगा नहीं। वो लॉरेंस की तरह नैसर्गिक ज़िंदगी का प्रतिरूप बन गए थे। सालिम अली प्रकृति की दुनिया में एक टापू बनने की बजाय अथाह सागर बनकर उभरे थे। जो लोग उनके भ्रमणशील स्वभाव और उनके यायावरी से परिचित हैं, उन्हें महसूस होता है कि वो आज भी पक्षियों के सुराग में ही निकले हैं और बस अभी गले में लंबी दूरबीन लटकाए अपने खोजपूर्ण नतीजों के साथ लौट आएँगे। जब तक वो नहीं लौटते, क्या उन्हें गया हुआ मान लिया जाए? मेरी आँखें नम हैं। सालिम अली, तुम लौटोगे ना? बच्चों, कैसा लगा पाठ पढ़कर? ऐसा प्रतीत हुआ मानो लेखक ने अपने शब्दों के माध्यम से सालिम अली का व्यक्ति चित्र ही प्रस्तुत कर दिया हो। लेखक की भाषा की रवानी यानी प्रवाह और अभिव्यक्ति की शैली ने तो दिल पर गहरी छाप छोड़ दी है। चलिए अब पाठ के कुछ प्रश्न हल कर लेते हैं। पहले कुछ प्रश्नों के उत्तर में चार विकल्प होंगे, आपको कोई एक विकल्प चुनना है। ठीक है, तो शुरू करें। पहला प्रश्न है, किस घटना ने सालिम अली के जीवन को बदल कर रख दिया और उन्हें पक्षी प्रेमी बना दिया? पहली घटना है उनकी एयरगन से घायल होकर एक गौरैया का गिरना। दूसरी, उनका प्रधानमंत्री से मिलना। तीसरी, उनका पक्षियों की खोज में जाना। और चौथी, उनका पर्यावरण के लिए चिंतित होना।
हाँ जी, सही अनुमान लगा रहे हो। पहला, उनकी एयरगन से घायल होकर एक गौरैया का गिरना। और वो गौरैया कैसी थी? नीले कंठ वाली। चलिए, दूसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। सालिम अली जी ने अपनी आत्मकथा का नाम क्या रखा? पहला, साँवले सपनों की याद। दूसरा विकल्प, फॉल ऑफ़ अ स्पैरो। तीसरा, the book of Indian birds. चौथा, साइलेंट वैली। बिल्कुल सही, फॉल ऑफ़ अ स्पैरो। इस पुस्तक का हिंदी अनुवाद भी आ गया था। तीसरा प्रश्न, साँवले सपनों की याद संस्मरण के लेखक का नाम बताइए। पहला, जाबिर हुसैन। दूसरा, सालिम अली। तीसरा विकल्प, डी एच लॉरेंस। और चौथा, फ्रीडा। देखिए आप किसे चुनते हैं? जाबिर हुसैन। सही जवाब। चौथा प्रश्न, पाठ में मिथक शब्द आया है, इसका क्या अर्थ हो सकता है? इसके उत्तर के विकल्प हैं कल्प कथा, पौराणिक कथा, लोक विश्वास पर आधारित कथा, या ये तीनों विकल्प सही हैं। हाँ, तीनों विकल्प सही हैं। बच्चों, मिथक शब्द अंग्रेजी के मिथ शब्द से बना है। मिथक परंपरागत चले आ रहे वे कथ्य हैं जो बिना तर्क के स्वीकार्य होते हैं। चलिए बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की ओर। सालिम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री के सामने ऐसे किन खतरों का चित्र खींचा होगा कि जिससे उनकी आंखें नम हो गई थीं? पहला विकल्प, पक्षियों को रेगिस्तान के खतरे का। दूसरा, पर्यावरण प्रदूषण का। तीसरा, समुद्री हवाओं से खतरों का। और चौथा, केरल की साइलेंट वैली पर रेगिस्तानी हवा के झोंकों के खतरों का मंडराना। ठीक कहा। चौथा विकल्प, केरल की साइलेंट वैली पर रेगिस्तानी हवा के झोंकों के खतरों का मंडराना। अगला प्रश्न, लॉरेंस की पत्नी फ्रीडा ने ऐसा क्यों कहा होगा कि मेरी छत पर बैठने वाली गौरैया लॉरेंस के बारे में ढेर सारी बातें जानती है?
इसके उत्तर के विकल्प हैं। पहला, लॉरेंस का व्यक्तित्व साधारण व खुला खुला सा था। दूसरा, उनके बारे में कुछ भी छिपा ना था। तीसरा, वे छत पर गौरैया आदि पक्षियों के साथ बहुत सारा समय बिताते थे। और चौथा विकल्प है उपरोक्त सभी। हाँ, यहाँ उपरोक्त सभी सही जवाब है, क्योंकि ये तीनों बिंदु लॉरेंस के व्यक्तित्व का ही बखान कर रहे हैं। अगला प्रश्न, लेखक जाबिर हुसैन की भाषा शैली की प्रमुख विशेषताएँ हैं। लेखक ने हिंदी, उर्दू, अंग्रेज़ी शब्दों का प्रयोग किया है। दूसरा, इनकी भाषा सहज सरल है। तीसरा, लेखक ने डायरी व चित्रात्मक शैली में अपने मनोभावों को व्यक्त किया है। और चौथा विकल्प, सभी विकल्प सही हैं। हाँ, सभी विकल्प सही हैं, क्योंकि ये सब खूबियाँ लेखक जाबिर हुसैन की रचनाओं में देखने को मिलती हैं। चलिए अंतिम प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सालिम अली प्रकृति की दुनिया में एक टापू बनने की बजाय क्या बनकर उभरे? रेगिस्तान, गहरी झील, अथाह सागर या नीला समुद्र? सही चुनाव है अथाह सागर, क्योंकि बच्चों टापू ऐसा स्थान होता है या ज़मीन का टुकड़ा होता है जो चारों तरफ से पानी से घिरा होता है, ये सीमित होता है, जबकि सागर बहुत विस्तृत, विशाल, गहरा होता है। सालिम अली का व्यक्तित्व अथाह सागर की तरह था। बच्चों, अब एक प्रश्न चर्चा हेतु ले लेते हैं। पर्यावरण को बचाने के लिए हम किस प्रकार अपना योगदान दे सकते हैं? मेरा विचार है इसके लिए हमें निरंतर छोटे-छोटे प्रयास करते रहना होगा, हर भारतीय को, क्योंकि छोटे-छोटे सकारात्मक प्रयास ही एक दिन बड़ा बदलाव लाते हैं। जापान में इसे काइजेन कहा जाता है। यदि हम सब थोड़ी-थोड़ी बिजली, जल, ईंधन रोज़ बचाते रहें, पेड़ पौधे लगाते रहें, कूड़ा कचरा ना फैलाएं, प्लास्टिक और कागज़ का उपयोग सीमित कर दें, पशु पक्षियों की देखभाल करना आरंभ कर दें, नदी, तालाबों, झीलों को प्रदूषण मुक्त करने लगें, तो एक दिन अवश्य ही भारत स्वर्ग सा सुंदर बन जाएगा।
मुझे मालूम है आपके पास इनसे भी बेहतर सुझाव होंगे। बच्चों, पाठ के अंत में पाठेतर सक्रियता में बड़ा ही रोचक अभ्यास आया है कि आप अपने सहपाठियों से मिलकर अपनी अपनी मातृभाषा में कुछ पक्षियों से संबंधित लोकगीत एकत्र कर उनका एक संकलन तैयार करेंगे। यह परियोजना कार्य का एक भाग भी हो सकता है। एक लोकगीत आपकी पुस्तक में दिया गया है, कुछ अन्य मैं भी लाई हूँ। उदाहरण स्वरूप एक दो पंक्तियाँ सुनाती हूँ। जैसे बांग्ला में एक गीत है जिसमें मन के भाव भरे उद्गार प्रकट करने हेतु पक्षी तोते को माध्यम बनाया गया है। गीत के बोल इस प्रकार हैं। ओ तोता पाखी रे, শিকল খুলে উড়িয়ে দেব, মাকে যদি এনে দাও আমার মাকে যদি এনে দাও। ঘুমিয়েছিলাম মায়ের কোলে, কখন যে মা গেল চলে, সবাই বলে ওই আকাশে লুকিয়ে আছে খুঁজে না, ও তোতা পাখি রে। संदेशा भिजवाने हेतु कोयल को माध्यम बनाने वाला एक सुंदर अवधी गीत है। अरी अरी काली कोयलिया ने बत देया बौरी, कोयलरी हम घर कन्या कुंवार, तुरची हो बियाह रे। एक बेहद लोकप्रिय राजस्थानी लोकगीत जिसमें मोर वर्षा का संदेश लाते हैं। मोर बोले रे उमल जी आबुरे पाड़ा महोमल जी, मोर बोले रे। बेगाई जोरे होमल जी आबुरी धरती में होमल जी, बेगाई जोरे। इसी कड़ी में आगे है एक पहाड़ी लोकगीत जिसमें केश विन्यास के लिए दुल्हन पक्षियों का सहारा या उनका उदाहरण दे रही है। ओ सिरे मेरे छैल गुंदिया साईबा, हो पर पाई दे मोर को गिया साईबा।
अंत में एक बहुत ही प्रसिद्ध पंजाबी लोकगीत, जिसमें कुंवारी कन्याओं को चिड़ियों सा बताया गया है। ਸਾਡਾ ਚਿੜੀਆਂ ਦਾ ਚੰਬਾ ਵੇ, ਬਾਬੁਲ ਅਸਾਂ ਉੱਡ ਜਾਣਾ, ਸਾਡੀ ਲੰਮੀ ਉਡਾਰੀ ਵੇ, ਬਾਬੁਲ ਕਿਹੜੇ ਦੇਸ ਜਾਣਾ। तो देखा, पक्षी सदियों से हमारे जीवन का एक अभिन्न हिस्सा रहे हैं। बच्चों, भाषाओं, बोलियों, खान पान, पहनावे आदि में हमारा भारत जितना समृद्ध है, उतना धरा पर शायद ही कोई अन्य राष्ट्र होगा। यहाँ लोकगीतों का भी अपार भंडार है। कहीं आधुनिकता की दौड़ में ये खजाना लुप्त ना हो जाए, इसे सहेजना हमारा परम कर्तव्य है। ये नया भारत है बच्चों, अपनी संस्कृति और गौरवशाली परंपराओं में जड़ें जमाए आसमान की बुलंदियों को छूता भारत। सालिम अली, जिनका पूरा नाम था डॉक्टर सलीम मोइजुद्दीन अब्दुल अली, जो सालिम अली के नाम से विश्वविख्यात पक्षी प्रेमी बने। अली एक पक्षी विज्ञानी अर्थात बर्ड वॉचर थे। इन्हें भारत का पक्षी राजन भी कहा जाता है। 12 नवंबर अठारह को जन्मे सालिम अली की एयरगन से एक नीले कंठ वाली गौरैया घायल हो गई थी। बस तब से शुरू हुआ उनका सफ़र उनकी मौत तक चला। भारत के लगभग हर कोने से लेकर सिंध, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान तक ये सफ़र चलता ही रहा। सालिम अली गले में दूरबीन लटकाए जब पक्षियों की खोज में निकलते तो घंटों, दिनों, महीनों का भी उन्हें अनुमान न रहता। बीहड़ों, जंगलों, पहाड़ों, रेगिस्तानों, घाटियों, दर्रों में शायद ही कोई ऐसा स्थान रहा होगा जहाँ सालिम के भारी गम बूटों के चिन्ह अंकित ना हुए हों। जिस बया पक्षी को विश्व के वैज्ञानिक पूर्णतः लुप्त मान चुके थे, उसे भी इन्होंने उत्तराखंड की पहाड़ियों में खोज निकाला। इनकी पुस्तकों फॉल ऑफ अ स्पैरो और the book of Indian birds ने इन्हें विश्व भर में ख्याति दिलाई। इन्हें अनेकों राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय सम्मान व पुरस्कार मिले, जिनमें भारत सरकार द्वारा पद्म भूषण, पद्म विभूषण, वन्य जीव संरक्षण हेतु राष्ट्रीय पुरस्कार आदि उल्लेखनीय हैं। सम्मान स्वरूप इन्हें सन उन्नीस में राज्यसभा का सदस्य भी मनोनीत किया गया था।
20 जून उन्नीस सौ सतासी को डॉक्टर सालिम अली अपने प्रिय पक्षी जगत और इस संसार को अलविदा कह गए। पाठ की अंतिम पंक्ति अभी भी मेरे जहन में घूम रही है, जिसमें लेखक लिखते हैं, मेरी आंखें नम हैं, सालिम अली तुम लौटोगे ना? बच्चों, क्या सालिम अली लौट सकते हैं? सोचिए। हाँ, क्यों नहीं? मेरा मानना है वे अवश्य लौट सकते हैं। यदि हम और आप जैसे अनगिनत छोटे-छोटे सालिम अली मिलकर पशु पक्षी जगत और पर्यावरण के संरक्षण हेतु आगे आएंगे और कार्य करेंगे, तो क्या हम भी उन महान सालिम अली का ही एक लघु रूप ना होंगे? इसी आशा और विश्वास के साथ मैं विदा लेती हूँ। धन्यवाद। नमस्कार।